Hey guys, welcome back to the channel Study Portal. Study Portal पर आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एलिजिबिलिटी पर, यानी कि आपकी योग्यता पर, आपके एक्सपीरियंस आपको चाहिए या एलिजिबिलिटी में आपको क्या यहाँ पर चाहिए अगर आप DSSSB के लिए अप्लाई कर रहे हैं। तो DSSSB PGT का ऑफिशियल नोटिस जारी हो चुका है। नाइन्थ ऑफ जनवरी से आपके फॉर्म फिल होना स्टार्ट हो जाएंगे और सेवन्थ फरवरी आपकी लास्ट डेट है आपके फॉर्म फिल करने के लिए। तो नए साल पे आप लोगों के लिए अच्छा मौका है, 2024 की वैकेंसी है क्योंकि तभी हमारे फॉर्म फिल होना स्टार्ट हो जाएंगे। ठीक है, तो आप अपनी तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले ये जानना जरूरी है कि आप पीजीटी में अप्लाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, उसके बारे में हम आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं। कितने मास्टर्स चाहिए, B.Ed के साथ अप्लाई कर सकते हैं या B.Ed के बिना अगर अप्लाई कर सकते हैं उसके लिए क्या कंडीशन है, सीटेट चाहिए कि नहीं चाहिए, ये सारी चीजों के बारे में आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो अगर आप किसी भी टीचिंग एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड की जाती है उसकी नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को मिल सके। आप हमें सोशल मीडिया पर फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पर, टेलीग्राम पर, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, सबका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आप हमारे साथ व्हाट्सएप के थ्रू जुड़ना चाहते हैं तो आप अपनी डिटेल्स हमारे साथ शेयर करें, जैसे कि आपका नाम, आपकी सिटी और आपके एग्जाम का नाम। सपोज अगर आपका नाम है ज्योति तो आप लिखेंगे ज्योति, और सिटी है आपकी दिल्ली तो आप दिल्ली लिखेंगे, और एग्जाम है आपका DSSSB 2024 vacancy के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं। इसके साथ आपका सब्जेक्ट जैसे पीजीटी और उसके बाद जो भी आपका सब्जेक्ट है, history, Hindi, physics, chemistry, bio, geography, physical education, sociology, political science, जो भी आपका सब्जेक्ट है वो आप मेंशन कर देंगे ताकि आपको आपके एग्जाम से रेलिवेंट जो इन्फॉर्मेशन है वो मिलती रहे। आने वाले कुछ वीडियो में, आने वाले कुछ दिनों में हम डिस्कस करेंगे DSSSB के प्रीवियस ईयर पेपर्स के बारे में, DSSSB के पीजीटी के सिलेबस के बारे में, और इसी तरीके से टॉपिक वाइज भी काफी सारी वीडियो आप लोग के लिए लेकर आएंगे। तो अगर आपको चाहिए कि मुझे अपने एग्जाम से रेलिवेंट नोटिफिकेशन मिल सके तो आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं अपनी डिटेल्स। इस तरीके से आपको पूरे लिंक्स के साथ वीडियो और डिटेल्स आपको जो है सेंड कर दी जाती है। फेसबुक ग्रुप का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो Study Portal आपको नोट्स प्रोवाइड करता है जो कि ऑल ओवर इंडिया है, तो आप नोट्स ऑर्डर कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप क्लासेस देख रहे हैं तो आप ऑनलाइन कहीं पर भी हो इंडिया के किसी भी कोने में, तो आप लाइव क्लासेस हमारे लाइव बैच ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही साथ रिकॉर्डेड बैच भी अवेलेबल है। तो Study Portal Academy app आपको डाउनलोड करनी होगी, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपके एंड्रॉइड और आईफोन दोनों के लिए अवेलेबल है, तो आप इसको गूगल प्ले स्टोर या ऐप स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं।
आप कोर्सेज देख पाएंगे इस तरीके से। इसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले जाना होगा आपको ऐप पर। ऐप पर आप स्टोर में सर्च करेंगे DSSSB या पीजीटी लिखेंगे, आपका सब्जेक्ट लिखेंगे, किसी भी तरीके से आप सर्च कर सकते हैं और डीएसएसबी से रिलेटेड जितने भी सब्जेक्ट्स होंगे वो आपको यहाँ पर अवेलेबल हो जाएंगे। फिर भी अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है किसी कोर्स के मिलने में तो आप हमें हमारे हेल्पलाइन नंबर पर ही कॉन्टेक्ट कर सकते हैं 8447410108 पर। ये नंबर आप dr vijay या फिर Study Portal के नाम से सेव कर सकते हैं। Study Portal एक वन स्टॉप सॉल्यूशन है आपके सभी टीचिंग नीड्स का, चाहे आप टीजीटी तैयारी कर रहे हैं, PRT, PGT, vice principal, principal, even assistant commissioner, तो आपको यहाँ पर Live Courses, उसके साथ साथ Recorded Batches अवेलेबल है और Test Series भी अवेलेबल है। और आप अपना एग्जाम क्लियर करते हैं तो उसके बाद इंटरव्यू प्रिपरेशन बैच भी अवेलेबल है। अगर आप सेल्फ स्टडी में बिलीव करते हैं तो आप ऑब्वियसली नोट्स ऑर्डर कर सकते हैं कोरियर के माध्यम से, जिसमें कि आपका पूरा का पूरा मटेरियल में आपका पूरा सिलेबस कवर होता है। जो भी प्रेस्क्राइब सिलेबस है बाय द बोर्ड, वो आपका सारा सिलेबस यहाँ पर कवर होता है। तो इसमें आपको अलग-अलग सेक्शन के अलग-अलग बुकलेट मिलती है, जैसे आपकी हिंदी, इंग्लिश, जीके हो गया, मैथ, रीजनिंग और आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक पोर्शन, तो वो आपको यहाँ पर पूरा प्रोवाइड किया जाता है। इसके लिए आप हमें हमारे हेल्पलाइन नंबर पर ही कांटेक्ट कर सकते हैं। कोरियर के माध्यम से आपको ये नोट्स ऑर्डर किए जाते हैं, क्योंकि न्यू ईयर है, न्यू ईयर पे ऑलरेडी हमारे कोर्सेज पर और नोट्स पर डिस्काउंट ऑफर है। अगर आप आज नोट्स ऑफर जो है ऑर्डर करते हैं तो आपको वन थाउजेंड रुपए तक का इस पर डिस्काउंट प्रोवाइडेड है। तो उसके लिए भी आप हमें हमारे हेल्पलाइन नंबर पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। फॉर द डिस्काउंट ऑफर आप वहां पर पता कर सकते हैं। इस तरीके से आप देख सकते हैं, जैसे ये मैंने आपको टीजीटी साइंस का जो सोशल साइंस है वो मैंने आपको दिखाया है। ये पीजीटी, पीजीटी पॉलिटिकल साइंस का एग्जाम स्पेसिफिक पोर्शन है जो आपका दो सौ नंबर का आता है। सेकंड पार्ट ये आपका यहाँ पर अवेलेबल है, ठीक है। अब हम बात करते हैं फाइनली अपने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। अगर आप पीजीटी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको क्या एलिजिबिलिटी की रिक्वायरमेंट है। एजुकेशन की बात करें तो सबसे पहले आपके पास होनी चाहिए मास्टर डिग्री। मास्टर डिग्री जिस भी सब्जेक्ट्स में आप अप्लाई कर रहे हैं, जैसे हिंदी के लिए आप, आप फॉर्म फिल कर रहे हैं तो हिंदी में मास्टर डिग्री होनी चाहिए, इंग्लिश के लिए है तो इंग्लिश के लिए होनी चाहिए, फिजिक्स है तो फिजिक्स, केमिस्ट्री है तो केमिस्ट्री, इसी तरीके से ज्योग्राफी, हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस, जिस भी सब्जेक्ट्स में आप अप्लाई कर रहे हैं, जिस भी सब्जेक्ट के लिए पीजीटी के लिए फॉर्म फिल कर रहे हैं, उसी सब्जेक्ट कंसर्न में आपकी मास्टर डिग्री होनी चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से। इसके साथ ही आपके पास B.Ed होनी चाहिए, डिग्री इन एजुकेशन होनी चाहिए, ठीक है। यहाँ पर यह बात क्लियर कर दूं कि मैं सीटेट जो है अभी हमारा पीजीटी लेवल के लिए नहीं है, तो सीटी जो हमारा सीटेट है वो आपका नॉट रिक्वायर्ड है, उसकी जरूरत नहीं है, तो किसी भी तरीके के टेट की जरूरत नहीं है। अगर आपके पास सिर्फ और सिर्फ मास्टर डिग्री है तो भी आप फॉर्म फिल कर सकते हैं बिना B.Ed डिग्री के भी। तो अगर आपके पास B.Ed डिग्री नहीं है तो आप कैसे फॉर्म फिल कर पाएंगे? अगर आपके पास B.Ed डिग्री नहीं है तो दो कंडीशन यहाँ पे दी गई है।
फर्स्ट कंडीशन क्या है कि हैविंग ऑब्टेन पीएचडी डिग्री, अगर आपके पास B.Ed नहीं है तो या तो आपके पास पीएचडी डिग्री हो उसी सब्जेक्ट कंसर्न में किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट से, या फिर सेकंड ऑप्शन ये है कि अगर आपके पास पीएचडी डिग्री भी नहीं है तो आपके जो मार्क्स हैं वो फर्स्ट डिवीजन होने चाहिए, यानी कि 60% मार्क्स होने चाहिए। कौन-कौन से चेक किए जाएंगे? सिर्फ मास्टर्स के नहीं बल्कि आपकी जो हायर सेकेंडरी है, आपकी प्लस टू है, आपकी जो डिग्री है, आपकी जो ग्रेजुएशन है और उसके बाद आपकी पोस्ट ग्रेजुएशन जो आपकी मास्टर्स है, उन तीनों में ही आपके एग्जाम में जो मार्क्स हैं वो आपके 60% से ज्यादा होने चाहिए, तो ही आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। ये मैंडेटरी कंडीशन है, किसी एक में भी कम है तो आप फॉर्म फिल नहीं कर पाएंगे। अगर ये 60% मार्क्स हैं तो उसके बाद क्या कंडीशन है कि आप ज्वाइनिंग करने के बाद 3 साल के अंदर अपनी B.Ed कंप्लीट कर लेंगे। So the candidate will require B.Ed qualification within a period not exceeding 3 years from the joining of the service. तो 3 साल के अंदर आप अपनी B.Ed कंप्लीट कर लेंगे, यह आपकी एलिजिबिलिटी है। ठीक है, तो एजुकेशन में मास्टर्स प्लस B.Ed, B.Ed नहीं है तो पीएचडी, पीएचडी भी नहीं है तो 60% मार्क्स आपके 12th ग्रेजुएशन मास्टर्स में होने चाहिए। प्लस आप 3 साल के अंदर जब आप ज्वाइनिंग कर लेंगे उसके 3 साल के अंदर आप अपनी B.Ed कंप्लीट कर लेंगे। ये आपकी एजुकेशन से रिलेटेड जो है क्वालिफिकेशन है। सीटेट मैंने आपको पहले बता दिया, सीटेट यहाँ पे नोट रिक्वायर्ड है। बात करें एक्सपीरियंस की, क्या कोई एक्सपीरियंस चाहिए? बिल्कुल भी नहीं चाहिए। आप अगर आप फ्रेशर हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ पर किसी एक्सपीरियंस की रिक्वायरमेंट नहीं है। हालांकि डिजायरेबल है अगर किसी कैंडिडेट को 3 साल तक का एक्सपीरियंस है उसके सब्जेक्ट टीचिंग में किसी भी स्कूल कॉलेज में, तो उसको प्रेफरेंस दी जाएगी, but it is not a mandatory condition. यानी कि अगर आप फ्रेशर है, मास्टर्स की है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर ये सारी कंडीशन मैंने आपको यहाँ पर बता दिया। तो 3 साल का जो एक्सपीरियंस है वो यहाँ पर हमारा डिजायरेबल है, अगर है तो प्रेफरेंस है, अदरवाइज नहीं, फ्रेशर है तो अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, इसके साथ एज की और बात कर लेते हैं हम, क्योंकि एलिजिबिलिटी है तो मैक्सिमम जो एज लिमिट दी गई है वो हमारी 36 ईयर है, 36 साल तक की जो एज लिमिट यहाँ पर पीजीटी में दी गई है। इसके अलावा जो भी आपकी गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग रिलैक्सेशन होते हैं वो प्रोवाइडेड है। तो रिलैक्सेशन क्या है एज के रिगार्डिंग, उसके लिए सेपरेट वीडियो चैनल पर अपलोडेड है, वहां पर आप देख सकते हैं। तो एक बार फिर से बता दूं, अपनी डिटेल शेयर कर सकते हैं, अपना नाम, सिटी और एग्जाम का नाम लिख के आप हमें शेयर कर सकते हैं। जैसे आपका नाम है अमन तो अमन लिखेंगे, सिटी है दिल्ली तो दिल्ली लिखेंगे, और आपका एग्जाम है DSSB PGT history, तो इस तरीके से आप लिखकर हमें सेंड कर सकते हैं। आपको आपके मोबाइल पर पूरी अपडेट जो है नोटिफिकेशंस के थ्रू मिलती रहती है। और अगर आप हमारे कोर्सेज ज्वाइन करना चाहते हैं तो Study Portal Academy आप जो है ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एंड्रॉइड और आईफोन दोनों पर ही उपलब्ध है। स्टोर में जाएंगे, आप सर्च करेंगे DSSSB तो आपके पास कोर्सेज आ जाएंगे। इन कोर्सेज की क्या खास बात है, इन कोर्सेज में आपको पूरा का पूरा सिलेबस कवर होगा। सेक्शन 1 और सेक्शन 2 दोनों ही यहाँ पर आपका पूरा का पूरा सिलेबस कवर किया जाता है।
जो भी आपको क्लास में पढ़ाया जाएगा वो आपकी ऐप पर पीडीएफ की फॉर्मेट में, आपके नोट्स की फॉर्मेट में अवेलेबल रहेगा। इसके साथ साथ आपको हार्ड कॉपी नोट्स भी दिए जाते हैं, क्योंकि कुछ की आदत होती है पीडीएफ से, तो कुछ लोग प्रेफर करते हैं बुक से पढ़ना, तो आपको हार्ड कॉपी नोट्स भी दिए जाते हैं। जो भी टॉपिक हम कवर करेंगे उसके रेलिवेंट Test Series भी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। तो एक पूरा पैकेज है अगर आप अपने एग्जाम को क्लियर करना चाहते हैं। और न्यू ईयर पर डिस्काउंट है इन कोर्सेज पर, अगर आप अब ज्वाइन कर रहे हैं तो इन कोर्सेज पर आपको डिस्काउंट प्रोवाइडेड है, आप जो है इन कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं विद द डिस्काउंटेड रेट। और अगर आप नोट्स ऑर्डर कर रहे हैं तो नोट्स पे भी पूरा वन थाउजेंड रुपए का डिस्काउंट है जो आप ऑर्डर कर सकते हैं। तो Study Portal पर ना सिर्फ आपको लाइव क्लासेस बल्कि रिकॉर्डेड क्लासेस, Test Series और interview batches भी प्रोवाइड होते हैं। अगर आप नोट्स ऑर्डर करना चाहते हैं कि घर बैठकर बस मुझे सेल्फ स्टडी करनी है, सेल्फ स्टडी में आप ज्यादा बिलीव करते हैं, तो आप नोट्स ऑर्डर कर सकते हैं, जो कि हर एक सेक्शन की अलग बुकलेट होगी, इसमें आपका पूरा सिलेबस कवर होता है। तो आप हमें, अ, जो है कॉन्टेक्ट कर सकते हैं हमारे हेल्पलाइन नंबर पर और नोट्स ऑर्डर कर सकते हैं। ये कुछ सैंपल्स हैं जो मैंने आपको यहाँ पर दिखाए हैं। जिस भी सब्जेक्ट की आप तैयारी कर रहे हैं उसके रिलेटेड सिलेबस आपके लिए बहुत जरूरी है। सबसे पहले सिलेबस देखना ताकि आप अपनी तैयारी अच्छे से कर पाए। तो सिलेबस से रेलिवेंट भी वीडियो हमारे चैनल पर अपलोड की गई है। बाकी सभी सब्जेक्ट्स वहां पर आप सिलेबस वाइज भी देख सकते हैं, टॉपिक वाइज सिलेबस की क्या क्या चीजें होगा। इसके अलावा अगर आपका कोई भी डाउट है, कोई भी आपकी क्वेरी है, तो आप हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हैं हमारे हेल्पलाइन नंबर पर और यूट्यूब सेक्शन में आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much, bye bye, take care.